नमस्कार, मैं रिधि, आप देख रहे हैं Pradesh Tak. मध्यप्रदेश में 230 विधानसभा सीटों पर 17 नवंबर को मतदान पूरा हो गया है, जहां प्रदेश के सभी दिग्गज नेताओं ने मतदान किया। इसी कड़ी में केंद्रीय मंत्री jyotiraditya scindia भी ग्वालियर में वोट डालने के लिए पहुंचे थे, जहां उन्होंने एक बार फिर सीएम फेस को लेकर अपना रुख साफ कर दिया है। ग्वालियर में वोट डालने पहुंचे jyotiraditya scindia ने मीडिया से बातचीत की और उनके मुख्यमंत्री पद के दावेदार होने की सभी अटकलों को खारिज कर दिया। केंद्रीय मंत्री ने मीडिया से कहा कि मैंने पहले से ही कहा है कि मैं मुख्यमंत्री के पद की रेस में नहीं हूं। वो आगे कहते हैं कि इस रेस में ना मैं पहले कभी था ना आज हूं। सिंधिया ने कहा, मुझसे तीनों बार पूछा गया, साल 2013 में, साल 2018 में और आज भी। तीनों बार मैंने कहा कि मैं सीएम की रेस में नहीं हूं। दरअसल मध्यप्रदेश में पिछले करीब 2 दशकों से पार्टी ने शिवराज सिंह चौहान को ही मुख्यमंत्री बना रखा है। शिवराज सिंह चौहान इस बार भी चुनाव लड़ रहे हैं, लेकिन पार्टी ने इस बार मुख्यमंत्री पद के चेहरे के तौर पर उन्हें घोषित नहीं किया है। ऐसे में कयास लगाए जा रहे थे कि बीजेपी इस बार मुख्यमंत्री बदल सकती है। वहीं बीजेपी ने केंद्रीय मंत्रियों और सांसदों को इस बार के विधानसभा चुनाव में उतारा है, जिस वजह से इन बातों को और बढ़ावा मिल गया है। jyotiraditya scindia ने मुख्यमंत्री पद की बात पर आगे कहा कि ये रेस कुर्सी की नहीं है, बल्कि ये रेस विकास की है, प्रगति की है और जनता के विश्वास को सुनिश्चित रखने की है। उन्होंने कांग्रेस पार्टी पर भी हमला बोलते हुए कहा कि मुख्यमंत्री के पद की रेस कांग्रेस में होती है।
मैंने पहले से ही कहा है मैं सीएम के रेस में नहीं हूं, ना मैं कभी था ना आज हूं। आप लोगों ने बार बार मुझे पूछा है, 2013 में भी, 18 में भी और आज भी पूछ रहे हैं। तीनों बार मैंने कहा है कि मैं सीएम के रेस में नहीं हूं। ये रेस कुर्सी का नहीं है, ये रेस विकास का है, ये रेस प्रगति का है और ये रेस जनता का विश्वास सुनिश्चित रखने का है। कुर्सी का रेस कांग्रेस की है।
खैर, अब इंतजार 3 दिसंबर का है। आपको बता दें, वोटिंग के नतीजे 3 दिसंबर को आएंगे। उस दिन ये साफ हो जाएगा कि प्रदेश की जनता ने इस बार किसको चुना है। फिलहाल इस खबर में बस इतना ही।
देश दुनिया और अपने आसपास की ताजा तरीन वीडियो को देखने के लिए Pradesh Tak को लाइक करें, फॉलो करें और YouTube पर सब्सक्राइब कर बेल आइकॉन को दबाना ना भूलें। साथ ही ऐसी ताजा अपडेट के लिए Pradeshtak.com पर विजिट करें।